जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? तो आज का दैनिक राशिफल 19 अक्टूबर 2023 का मैं लेकर आ चुकी हूँ। नवरात्रि का पांचवा दिन है, किनके लिए रहेगा बेहद खास जानते हैं दैनिक राशिफल और साथ में उसके उपाय। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, जानने से पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। तो आज का पंचांग क्या है? आज है पंचमी तिथि और बारह बज के इकतीस सुबह के बीस अक्टूबर तक। आज का नक्षत्र है ज्येष्ठा, नौ बज के रात्रि के, उसके बाद मूल नक्षत्र लग जाएगा। आज का करण है भव और बालव। आज का पक्ष है शुक्ल पक्ष। आज का योग है शोभन योग। आज का वार है गुरुवार। तो चलिए अब जानते हैं सितारे आपके क्या कहते हैं। सबसे पहली राशि है मेष राशि। तो मेष राशि के जातक आज क्रिएटिविटी कामों में रुचि बढ़ेगी। आज आप वे काम करेंगे जिससे आपको सुकून मिले। कानूनी समस्या सता सकती है। धार्मिक भावनाएं उदय होंगी। धार्मिक कार्य हेतु धन खर्च होगा। ईश्वरीय आराधना मानसिक शांति देगी। हर काम सरलता पूर्वक संपन्न होगा। आज आपको कोई नया काम मिलेगा। घर पर मेहमानों का आना दिन को बढ़िया और खुशगवार बना देगा। पुरानी बातों को याद करना अपना आज बर्बाद ना करें। आज आपको किसी बात की चिंता होगी। घर में कोई बीमार हो सकता है। किसी को पैसे उधार ना दें। अपने काम के साथ साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। आज क्या नहीं करें, आज मेहमानों का निरादर ना करें। आज का महा उपाय देवी दुर्गा की उपासना से काम बनेगा। आज का शुभ रंग है हरा। वृष राशि, वृष राशि वालों आज संपत्ति संबंधी मामलों में परेशानी हो सकती है। परिवार के साथ समय व्यतीत करेंगे। आज आपके विचारों में अस्थिरता होने से कुछ मानसिक उलझने होंगी। मित्रों से मुलाकात आपके लिए लाभकारी होगी। परिवार के सदस्य को आपके जीवन में विशेष महत्व होगा। एक लंबा दौर जो काफी समय से आपको दबोचे हुए था खत्म हो चुका होगा, क्योंकि जल्दी ही आपको आपका जीवन साथी मिलने वाला है। आज आपको थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है जिससे आप अच्छा स्वास्थ्य कायम रख सकें। अपने आप को विवाद स्थितियों से दूर रखें ताकि आप किसी मानसिक उलझन में ना पड़े। आज क्या नहीं करें, आज किसी का सामान देखकर लालच से बचें। और आज का महा उपाय, आज गरीबों को भोजन कराएंगे तो लक्ष्मी कृपा बरसेगी। आज का शुभ रंग है काला। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले आज किसी नई परियोजना पर काम करने से पहले अच्छी तरह सोच विचार लें। बजट तैयार करने में आज थोड़ा संभल कर चलें। सीमा में ही रहकर खर्च करें। आज के दिन अधिकांश समय खरीदारी और दूसरी गतिविधियों में जाएगा। संचित धन में कमी आएगी। आज आपका जीवन साथी आपकी सेहत के प्रति असंवेदनशील हो सकता है। अपने परिवार के साथ रूखा व्यवहार ना करें, यह पारिवारिक शांति को भंग कर सकता है। बहुत समय से आपको परेशान कर रहे भ्रम से आपको छुटकारा मिलेगा। आपको पूरी तरह छुटकारा मिलने तक ध्यान चिंतन करते रहना चाहिए। सामूहिक कार्यों में सबकी सलाह लेकर आगे बढ़ेंगे। आज क्या नहीं करें, आज झगड़ा और विवाद से दूर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। आज का महा उपाय, बरगद के पत्ते की पूजा स्थल पर रखें। माँ दुर्गा के पांचवें रूप की पूजा करें।
आज का शुभ रंग है हरा। कर्क राशि। कर्क राशि वाले के लिए आज उत्साह से लबरेज रहेंगे और दूसरों को नेतृत्व प्रदान करने के इच्छुक होंगे। किसी लंबी यात्रा के कारण आपको आज थकान महसूस होगी। आराम करने से आपकी थकान दूर होगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए प्रमोशन की उम्मीद है। प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य रहेगा। आज आपको अपने गुस्से पर काबू करना चाहिए। अगर आप एक ऐसा नहीं करेंगे तो आप कहीं मुश्किल में भी पड़ सकते हैं। कुछ भी नया सीखने या समझने के लिए किसी तरह की कमी ना आने दें। पिछले कुछ दिनों से आप जिन छोटी मोटी तकलीफों से परेशान थे वे सब आज ठीक हो जाएंगे। स्वास्थ्य समस्याओं के लिए घरेलू उपाय अपनाएं। आज क्या नहीं करें, आज वाणी पर संयम रखें। आज का महा उपाय, आज अन्न का दान करें, लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है काला। सिंह राशि। सिंह राशि वाले आज सार्वजनिक स्थान पर झगड़ा करने से बचें। आप सब अपने गुस्से पर काबू रखें और परेशानी से बचें। आपके कार्य की सराहना होगी। कई दिनों से रुके कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं। किसी सामाजिक कार्यक्रम में शामिल होंगे। विदेशी संस्थान से छात्रवृत्ति या प्रवेश संबंधी खबर की प्रतीक्षा कर रहे छात्रों को अच्छी खबर मिलेगी। आपको आर्थिक मामलों में दोस्तों की मदद मिल सकती है। चालाकी भरी आर्थिक योजनाओं में फंसने से बचें। समय अच्छा बीतेगा, बशर्ते आप तनाव से दूर रहें। जब आप अकेलापन महसूस करें तो अपने परिवार की मदद लीजिए। आज क्या नहीं करें, शराब पीने से बचें। आज का महा उपाय, सुंदरकांड का पाठ करेंगे तो लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है हरा। कन्या राशि। कन्या राशि वालों आज सामान्य रहेगा। परिवार में भी सब सामान्य होगा। दूसरों के निजी मामलों में दखल ना दें। आपको लंबी दूरी की यात्रा अथवा विदेश गमन से लाभ मिलने के योग हैं। संतान का सहयोग प्राप्त होगा। बुद्धि के द्वारा कार्यों में सफलता मिलेगी। कार्य क्षेत्र में कठिन परिश्रम से आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। वित्तीय मामलों से जुड़े फैसले कुछ समय के लिए टाल दें। आज आपको आर्थिक दिशा में विशेष ध्यान रखना होगा। आपके खर्चों में अचानक वृद्धि हो सकती है। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। जीवन साथी के साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार करें। आपके बीच की कड़वाहट निश्चिंत ही खत्म हो जाएगी। आज क्या नहीं करें, आज चोरी ना करें और ना ही झूठ बोले। आज का महा उपाय, आज गुड़ का सेवन करें, काम बनेगा। आज का शुभ रंग है गुलाबी। तुला राशि। तुला राशि जातक आज किसी भी बात पर दृढ़ मन से निर्णय ले सकने के कारण आप मिले हुए मौके का फायदा उठा सकेंगे। विचारों में आपका मन अटका हुआ रहेगा। कार्य क्षेत्र में अनुकूल परिस्थिति रहेगी, लेकिन मन अशांत रहेगा। स्वभाव में चिड़चिड़ापन भी हो सकता है। रहन सहन में असहज रहेंगे। मित्र वर्ग और विशेष करके स्त्री मित्रों की तरफ से आपको लाभ मिलेगा। व्यापार में लाभ होगा। महत्व के निर्णय आज लेने से टाले। संतान से दूर रह रहे लोगों को आज अपने बच्चों से मुलाकात होगी। अच्छा भोजन प्राप्त होगा। आज ये समय आपको वैवाहिक जीवन का भरपूर आनंद देगा और आपकी पार्टनर आपसे बहुत संतुष्ट रहेगी। आज क्या नहीं करें, आज भोजन में चावल का परहेज करें। आज का महा उपाय, आज घर में पालतू जानवर को पालने से शांति मिलेगी। आज का शुभ रंग है नीला। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि आज आप अपने पार्टनर के साथ इंटरनेट पर समय बिताएंगे या फोन पर मधुर संवाद कर सकते हैं। किसी भी तरह आज आप दोनों दिन भर जुड़े रहेंगे। अकेले लोगों को इंटरनेट के माध्यम से आज नया पार्टनर मिल सकता है।
जोड़ियां आज अपने रिश्तों की घोषणा करेंगी। आज प्रस्ताव मिलने के पूरे लक्षण हैं। आप आज सभी कार्य दृढ़ आत्मविश्वास और मनोबल से पूरा करेंगे और उसमें सफलता भी प्राप्त होगी। पिता की तरफ से आपको कोई लाभ मिलेगा। विद्यार्थी पढ़ाई में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। संतानों के अध्ययन या अन्य मामलों में के पीछे धन खर्च या पूंजी निवेश होगी। आज क्या नहीं करें, आज आलस से काम बिगड़ेगा। आज का महा उपाय शिव सहस्त्र नाम के जाप से कल्याण होगा। आज का शुभ रंग है नीला। धनुराशि धनुराशि आज आपकी जिंदगी में काफी खुशियां लेकर आएगा। आय के स्रोत विकसित हो सकते हैं, आय में वृद्धि होगी। शैक्षिक कार्यों में व्यवधान आ सकते हैं। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। यात्रा आपको थकान और तनाव देगी, लेकिन आर्थिक तौर पर फायदेमंद साबित होगी। दूसरों पर निर्भर ना रहें, कोई आपके काम में अवरोध पैदा कर सकता है। आप किसी पर पूरा भरोसा करेंगे तो धोखा भी मिल सकता है। परिवारजनों के साथ समय सुखपूर्वक बीतेगा। आप जो भी काम पूरी मेहनत से करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। साथ ही सभी आपके काम से प्रभावित होंगे। आपको अपने अंदर एक नई ऊर्जा का एहसास होगा। आज क्या नहीं करें, आज लोहा खरीदने से बचें। आज का महा उपाय, आज सफेद चीजों का दान करें। आज का शुभ रंग है लाल। मकर राशि मकर राशि के जातक आज सार्वजनिक स्थान पर झगड़ा करने से बचें। आप बस अपने गुस्से पर काबू रखें और परेशानी से बचें। आपके कार्य की सराहना होगी। कई दिनों से रुके कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं। किसी सामाजिक कार्यक्रम में शामिल होंगे। विदेशी संस्थान से छात्रवृत्ति या प्रवेश संबंधी खबर की प्रतीक्षा करें छात्रों को अच्छी खबर मिलेगी। आपको आर्थिक मामलों में दोस्तों की मदद मिल सकती है। चालाकी भरी आर्थिक योजनाओं में फंसने से बचें। समय अच्छा बीतेगा, बशर्ते आप तनाव से दूर रहें। आप जब आप अकेलापन महसूस करें तो अपने परिवार की मदद लीजिए। आज क्या नहीं करें, आज जीवन साथी के स्वास्थ्य पर ध्यान दें। आज का महा उपाय, आज घर में गुलाब की खुशबू महकाएंगे तो लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है हरा। कुंभ राशि कुंभ राशि के जातक आज थोड़ी मुश्किल हो सकती है। धैर्य से काम करें, आपको अपनी मेहनत का फल अवश्य मिलेगा। मन शांत तथा प्रसन्न रहेगा। घर तथा कार्यालय में वातावरण अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए प्रमोशन के अवसर उपस्थित होंगे। पारिवारिक जीवन में हर्षोल्लास का वातावरण रहेगा। खान पान पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। घर पर तनाव का माहौल आपको नाराज कर सकता है। इमोशनल की पूर्ति होगी। रिलेशनशिप में पार्टनर से मुलाकात सौगात लेकर आएगी। मानसिक शांति व प्रसन्नता का अनुभव करेंगे। मन गहन चिंतन शक्ति तथा रहस्यमय विद्याओं के प्रति आकर्षित होगा। आज क्या नहीं करें, आज किसी को उपहार ना दें। आज का महा उपाय, आज लाल फूल माँ देवी को अर्पण जरूर करें। इससे माँ दुर्गा प्रसन्न हो, आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे। आज का शुभ रंग है हरा। मीन राशि मीन राशि आज कीमती समय व्यर्थ नहीं करना है, क्योंकि ऐसा करने से आपके काम पर फर्क पड़ सकता है। अपने प्रिय से दूर होने के बावजूद आप उसकी मौजूदगी महसूस करेंगे। मौज मस्ती के लिए घूमना संतोषजनक रहेगा। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। आपके व्यवहार एवं कार्य कुशलता से अधिकारी वर्ग से लाभ होगा। संतान के व्यवहार पर नजर रखें, जल्दबाजी ना करें। आज आप जिसमें भी पैसे लगाएंगे आपको आगे चलकर बहुत मुनाफा आएगा। आज आप नए दोस्तों से मिल सकते हैं। आज किया गया निवेश आपकी समृद्धि और आर्थिक सुरक्षा में इजाफा करेगा। आज क्या नहीं करें, आज किसी को भी उधार ना दे, पैसा अटक सकता है। आज का महा उपाय, आज बागवानी से मन खुश रहेगा। आज का शुभ रंग है लाल। तो आज का दैनिक राशिफल हो चुका है। ईश्वर करे आपका दिन मंगलमय रहे। जैसे कि नवरात्रों का पावन दिन चल रहा है, शारदीय नवरात्रि का पांचवा दिन है जिसमें माँ स्कंद माता की पूजा आराधना की जाएगी। तो माँ स्कंद माता भगवान कार्तिकेय की माता है, स्कंद पुत्र की माता स्कंद माता। तो जिनको भी संतान संबंधी कोई समस्या चल रही है, संतान उत्पत्ति में परेशानी, वो आज के दिन स्कंद माता की अवश्य पूजा आराधना करें। माँ को पीला रंग बहुत ज़्यादा अधिक प्रिय है, तो माँ को पीले रंग की चुनरी अर्पण करें, पीले रंग की चूड़ी अर्पण करें, केले का भोग लगाएं। इससे आपकी समस्त इच्छाएं अवश्य पूर्ण होगी। साथ में संतान उत्पत्ति के लिए कर लीजिए एक छोटा सा उपाय। आज एक चुनरी के अंदर एक नारियल और ग्यारह रुपये दक्षिणा रखकर इसे बांध दें, माँ दुर्गा को अर्पण करें और अपनी प्रार्थना बोलें कि संतान संबंधी जो भी समस्या चल रही है वो दूर हो। और फिर इस नारियल को उठा के अपने कमरे में अपने सिरहाने के पास रख लें। जब तक कोई खुशखबरी नहीं आ जाती इसे संभाल के रखें। जब आ जाए तो इसे आप अपने अलमारी में रख दें और जब तक आपकी सारी विधि नहीं पूरी हो जाती है तब तक आप इसे संभाल के रखें। जब आपके घर में खुशियां हो जाएं उसके बाद आप इस नारियल को जल प्रवाहित कर दें और जो आपने दक्षिणा में रुपए रखे किसी को भी दान करके पांच कन्याओं को आप भोज अवश्य कराएं। तो ये छोटा सा उपाय करें, संतान संबंधी जो भी समस्या सारी दूर होंगी। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर आती हूँ कल के दैनिक राशिफल के साथ में। आपका दिन मंगलमय हो। जय श्री कृष्ण, आप सभी को जय माता दी।